नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है हर्शिद वेदी और मैं आपका स्वाथ करता हूँ अपने इस वीडियो में Central Council of Ministers को यहाँ शुरू कर रहे हैं Part 88 है यह लक्षमी कांथ का देखिए यहाँ पे Council of Ministers के बारे में जो Article 74 में लिखा है वैसे तो Article 74, 75, 77, 78 में आपसे पहले भी बात कर चुगा हूँ लेकिन चुकी यहाँ पे Council of Ministers की बात कर रही है और इंडिया में हम लोगो Council of Ministers की फंक्षनी को समझना है तो Article 74 में क्या लिखा है इनकी रिस्पेक्ट में 75 में क्या लिखा है, 77 में क्या लिखा है, 78 में क्या लिखा है, 88 में क्या लिखा है Nature of Advise by Ministers, Appointment of Ministers, इन सब चीजों के बारे में एक Detained Analysis इस वीडियो में करेंगे आगे बढ़न इस पहले यह किताब आई होप आपने खरीद ली होगी मेरे साथ बैटके पढ़ रहे हैं, वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे अगर अब तक आपने नहीं किया है तेलिग्राम पे इन वीडियो को, आपको तेलिग्राम पे इनकी नोटिफिकेशन मिल जाएंगी तो आप टेलिग्राम का अगर ग्रूप जोइन कर लोगे तो अच्छा रहेगा और भी जो वीडियो बनाता हूँ, उसकी नोटिफिकेशन मिल जाती है पीडियो अगर जो भी अप्डोड करता हूँ, वहीं अप्डेट करता हूँ और उसी को हमने अडॉप किया चुकि हम ब्रिटिशर्स के अंदर गुलाम थे अभी जो काउंसल ओफ मिनिस्टर्स इंडिया में होते हैं पर्लिमेंटरी डेमोक्रेसी में काउंसल ओफ मिनिस्टर्स की बहुत इंपोर्टेंस होती है इन council ministers को head कौन करते है प्राइम मिनिस्टर प्राइम मिनिस्टर is the real executive authority in our political administrative system जो president है वो nominal authority है और जो प्राइम मिनिस्टर है वो real authority है अब आप बात करो principles of parliamentary system of government दीखिए parliamentary system of government की जो principles है न वो parliamentary conventions के हिसाब से होते है और हमारे सम्विधान ने ये पूरी आजादी दिये हमारे parliament को कि उन principles को अगर enumerate करने की जरौत है तो enumerate किया जा सकता है लेकिन clearly बहुत सारी चीजें parliamentary system किस तरीके से काम करेगा ministers की appointment में ठीके ना जो advice वो देंगे उसके respect में इसके बारे में constitution में बहुत ज़्यादा clearly चीजें लिखी नहीं है लेकिन 74 article में 75th article में काफी सारी चीजें लिखी हुए जैसी 74th में status of council of ministers के बारे मता रखा है 75 में appointment, tenure, responsibility, qualification, oath, salaries, allowances of ministers इसके बारे में कुछ बाते लिख रखी है तो एके करके इन सारी चीजों को analyze करेंगे सबसे फ़हले शुरुवात करते है यहाँ पर क्या बोला जा रहा है तो आप देखें council of ministers के बारे में कहा लिख दया article 74 अब article 74 को जब हमने president पढ़ा था हमने तब भी पढ़ा जब हमने प्राइम minister पढ़ा था हमने तब भी पढ़ा और अब जब council of ministers आया हम तब भी पढ़ रहे है चोकि तीनों चीजों के साथ deal कर रहा है article 74 इसमें तीनों का नाम लिखा है council of ministers भी है प्रेजडेंट भी है प्राइम मिनिस्टर भी है तो उस्पीर से बतारता हूँ एक council of minister है जिसको head करते है प्राइम मिनिस्टर वो लोग आपस में mail bar मतलब बातचीत करके एक decision निकालेंगे उस decision को president के पास बेजेंगे और president को उस decision के हिसाब से ही काम करना है और अगर माल लिजे कोई advice आता है आपका council of ministers headed by prime minister की तरफ से president के पास तो क्या president को उसको मानना ही मानना है बेलोगोल president को उसको मानना ही मानना है लेगन अगर president को लगता है कि उस advice में कुछ problem है कुछ constitution के against provisions हो सकते हैं बारत देते तो उस case में president को मानना ही पड़ेगा उसके बाद एक और important चीज़ the advice standard by the ministers to the president shall not be inquired into any court यानि कि जो भी advice council of ministers ने president को दिये हैं उसकी कोई भी inquiry नहीं होगी ठीक है मतलब कि ये जो ministers ने president को invoice दिया ये एक executive authority है और इस executive authority की inquiry नहीं कर सकती judiciary चोकि अगर इस तरीकी की चीजों की inquiry करने की ताकत दे दी गए judiciary की तो भाई ये judiciary तो फिर executive कामों में गुषने लगी कि आपको मैंने बताया है न आपको मैंने बताया रखा है कि जो हमारी government है अगर आप देश के तो उसके तीन पार्ट है एक है executive एक है legislative और एक है judiciary और ये तीनों आपस में बराबर हैं ये तीनों एक दूसरे की ताकत में interference नहीं कर सकते हैं तो executive judiciary की ताकत में interference नहीं कर सकता उसके बाद executive और legislator एक limit से आगे जाते हैं constitution को बदलने की कोशिश करते हैं तो judiciary बीच में आ जाएगा basic structure का सिध्धान दे देगा 1973 के शुनन भारती केस में executive नियम कानून नहीं मना सकता चुकि वो सिर्फ legislature मना सकता सबको बराबर की ताकत दी गई अभी executive को भी ताकत दी गई है तो अब इस executive की ताकत में अगर judiciary interference करने लगेगी तो वो भी सहीं नहीं है तो यह जो ताकत है ना कि भाया जो भी council of ministers decision लेंगे वो president के पास बेजेंगे president को मालेगा वो जो decisions लिये गए हैं और जो advice दी गई है उसके inquiry नहीं होगी court में यानि उसके उपर यह बैस नहीं सकती कि वो decisions सही है या गलत है दे दिये तो मतलब दे दिये फिर बात करते है article 75 की other provisions as to ministers भाया article 75 में क्या बोला गया है तो यहाँ पे सबसे वहला point बोला गया है आप देखिए the prime minister shall be appointed by the president and the other minister shall be appointed by the president on the advice of the prime minister तो भाया प्राइम minister को appoint करेगा president अभी मैंने आपको पहले भी बताया था कि president अपनी मर्जी के साफ से किसी को भी prime minister नहीं appoint कर सकता उसको एक set pattern के साफ से prime minister appoint करना पड़ेगा लोग समा में जो सबसे बड़ी political party है उसके head को prime minister appoint करना पड़ेगा और अगर political party में clear majority नहीं है तो procedure को मैंने बहुत detail में president और prime minister की वीडियो में cover किया वहाँ जाके देखिए यहाँ पर repeat नहीं करूँगा यहाँ पर सिर्फ इस topics related बात करनी है उके उसके बाद जो दूसरे ministers है वो president appoint करेगा on the advice of prime minister prime minister के पास ताकत है कि वो अपने cabinet में जिसको भी minister रखना चाहे उसको minister रख सकता है उस minister का नाम prime minister बताएगा president को और president को उनी को appoint करना है ठीक है तो अपने cabinet को चुनने में prime minister के पास पूरी आजादी है B और C point मैं आपको पहले समझा चुका हूँ अभी इसको नहीं देख रहे है फिर article 75 में कुछ और चीज़े निकल के आती है जो total number of ministers हैं आपके council of minister में including prime minister वो 15% of the log sabah की membership से जादा नहीं हो सकते है ये जो provision है इसको 91st constitutional amendment act 2003 से हमारे समयधान में जोड़ा गया तो ये amendment act क्या बोलता है कि overall जितनी भी strength है लोग sabah की उस strength के 15% से जादा council of minister नहीं हो सकते है प्राइम मिनिस्टर को मिला के उसके बाद इसी 91st amendment act 2003 की थ्री कुछ और चीज़े हुई है जैसे कि for example जो either house of parliament है चाहे हो लोग sabah हो चाहे राजसबा हो अभी इनका कोई member अगर on grounds of defection anti-defection law दे रहा है ना हमारा 10th schedule of the Indian constitution में तो anti-defection law के अंदर अगर कोई person disqualify हो जाता है to be a member of लोग sabah और राजसबा तो उस case में वो disqualify हो जाएगा minister बनने के लिए भी तो माल लिज़े कोई central cabinet में और anti-defection law के चलते वो member of parliament ही नहीं रहता है ना राजसबा का member रहता है ना लोग sabah का member रहता है तो मैं आपको एक चीज़ बता दू minister किसी भी हाव से चुली जा सकते है लोग sabah के members को भी minister बनाया जा सकता है राजसबा के members को भी minister बनाया सकता है और council और minister चोड़ दो हमारे prime minister राजसबा से लग चुके है तो इंदरा गांदी जी राजसबा से थी HD देवी गोडा जी राजसबा से थे Manmohan Singh जी राजसबा से थे बाद में इंदरा गांदी जी लोग sabah से जीत गई थी लेकिन शुरुबा से वो राजसबा से एंपी बनी थी तो कुल मिला के बाद ये है कि anti-defection proceedings के चलते है अगर आपकी parliament की membership जाती है तो आप minister के लिए भी disqualify हो जाओगा minister भी नहीं बनो रहोगे अगर आप पहले हो तो उसके बाद minister shall hold office during the pleasure of the president भी जो चौता point लिखा है लक्षमी कान में आपके कि ministers hold office during the pleasure of the president ये actually मैं president की pleasure नहीं है यानि कि prime minister जब चाहे वो president को बोलेगा कि भाई ये जो minister है ये मेरी बात नहीं मानना या मेरे से disagree कर रहा है तो मैं इसको इसकी positions हटाना चाहता हूँ आप एक काम करो आप इसको इसकी positions हटा दो तो president उसको हटा देगा इसलिए बोला जाता है कि ministers shall hold office during the pleasure of the president फिर council of minister shall be collectively responsible to the लोगसभा तो भी जो council of minister है वो किसको responsible है लोगसभा को तो बहले ही council of minister में कोई एक ऐसा member हो जो कि राजसभा का हो और वो minister के अंदर बैठा हो लेकिन overall यह जो council of minister body है यह लोगसभा को responsible होगी चोकि आप देखो हर 5 साल में general elections के थूँ चुन के जो body आ रही है वो कौन सी है वो लोगसभा है minister को oath कौन administer करता है तो president oath करता है oath of office and secrecy तो minister भी secrecy की oath करता secrecy की oath मतलब कोई ऐसी confidential बात है तो वो किसी को leak नहीं कर सकता किसी को बता नहीं सकता यह एक important point है हाँ उसकी duty बोलती ही कि हाँ भाई आप nation को address करिये किसी particular चीज पे आप चीजनों को देश को बताईए तो कल के आप कह सकते हो कि माले जे defense minister हमारे राजना सिंग जी तो defense minister राजना सिंग जी को nation को address करना है गल्वन वैली में जो incident हुआ उसके बारें बताने के लिए तो राजना सिंग जी आके सामने बता सकते हैं को कि कल की date हमाले जी चाहिना जंग चुड़ने की सिती आ जाती है तो इन सब बातों को secret रखने के लिए oath of secrecy sign कराई जाती है समझ गयोगा अप मैं आपो क्या point कहना चाहरो चुकि यह जो ministers हैं वो पूरे देश से related sensitive decisions लेते हैं अब यह sensitive decisions ले रहे हैं तो sensitive चीज़ें सबको तो बता ही नहीं जा सकती है तो इनको oath of secrecy sign करने है उसके बाद देखिए एक person मान लिजे परल्लेमेंट का member नहीं न लोगसभा का member है न राजसभा का member तो क्या आप उसको minister बना सकते हो बिलकुर बना सकते हो जब आप एक ऐसा person जो लोगसभा राजसभा का member नहीं सोरी राजसभा का member nomination से बन रहा है ठीक है या फिर election से बन रहा है वो एक अलग चीज़ देखिए लोगसभा में अभी अंगलो इंडियन वाला quota तो आड़ गया है ठीक है तो 543 seat है almost सारी के सारी elected है मतलब सारी elected seat है nominated seated की बात की जाए nominated seated की बात की जाए तो राजसभा होता है राजसभा में आपको पता है 12 seat जो लोगों ने social science की field में art की field में science and tech की field में कुछ बहुती बड़ा काम किया exceptional extraordinary काम किया उनको राजसभा member बनाया सकता है तो जो 12 nominated members होते हैं उनमें से भी minister बनाया सकता है जो salaries है allowances है minister की उनको कौन determine करेगा parliament determine करेगा अब आजाते हैं हम लोग article 77 पे conduct of business of the government of India देखिए सबसे पहली चीज़ all executive action of the government of India shall be expressed to be taken in the name of the president भाया चाहे executive action हो चाहे legislative action हो अभी चलो legislative action की बात नहीं हो रही यहाँ पे executive action की बात हो रही है तो कल की date में आप देखो कल की date में 2014 का example देता हूँ planning commission को हटा दिया किसी भी तरीकी की legislative action की ज़रोत नहीं क्यों चुकि planning commission खुदी एक executive body थी इसकी जगा आपने बना दिया नीती आयोग नीती आयोग भी एक executive body है तो इस नीती आयोग को बनाने में कोई इस तरीके से जितने भी executive action है और executive action क्या होते हैं यह मैंने कम से कम नीती दो हजार बार अब तक आपको बताया होगा लक्षिमिकान में पता रखा है तो executive action किसके नाम में लिए जाते है प्रेजिडेट के नाम पर हाला कि जो legislative action है वो भी president के नाम पिलिए जाते है तो लोकसभा राजसभा से bill pass होगा तो president के sign की बेना law नहीं बनेगा उसके आद कुछ सब्द है कुछ statements हैं यह statements British colonial acts के समय से चले आ रहे हैं हमारे सम्विधान में इनको भी पढ़ लिए एक बार orders and other instruments made and executed in the name of the president shall be authenticated in such manner as may be specified in rules to be made by president दूसरा president shall make rules for the more convenient transaction of the business of the government of India and for the allocation among ministers of the said business यह जो दूसरा और तीसरा point ही है मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ देखे president समय समय पर कुछ orders निकालेगा कुछ instruments निकालेगा instruments मतलब एक ऐसे mechanism जिसके थूँ आप governance को चलाओगे अभी यह order और यह instrument किस तरीके से apply होंगे किस तरीके से इनका real-time application होगा किस तरीके से इनके अंदर जो भी नियम कानून लागू किये जाएंगे उनको authenticate किया जाएगा वो सब इन orders में लिखा होगा तो यह चीज़ मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि orders and other instruments made and executed in the name of the president shall be authenticated in such manner as specified in the rules कि भी यह president ने कोई order और instrument निकाला है और उस instrument में लिखा है कि president के नीचे जो authority है subordinate जो authority है वो अगर कोई नियम कानून निकालती है तो उसके पास उनियम कानून निकालने की ताकत है कि नहीं है वो किस तरीके से काम करेगी क्या उसका उसके उपर कौन से rules अप्लाई होगी यह सब president के original order में लिखा होगा और उसके इसको authenticate किया जाएगा बोल बच्चन बाते है उसी तरीके से तीसरा point क्या बोलता है कि भाईया government of India proper तरीके से काम कर सके business कर सके उसके लिए president rules बनाएगा और ministers के बीच में business को बाटेगा हाला कि ministers के बीच में जो business को बाटने वाला point है तीसरे number में यह actually में तागत prime minister की finally आ जाते है council of ministers के respect में duties of prime minister यह actually में वही articles दोस्ति दिनकों में पहले discuss कर चुगा हूँ चुकि council of ministers से related बाते बताने इसके दुबारा देख रहा हूँ तो यहाँ पर क्या बता रखा it is the duty of the prime minister क्या to communicate to the president all decisions of the council of ministers related to the administration of the affairs of the union and proposals for legislation यहनी कि union की में administration के लिए center मान लिजे कल की date में कोई executive order निकालता है यह फिर center मान लिजे प्लान कर रहा है कि हाँ भाई यह legislation हम लोग सभा में या राज सभा में introduce करेंगे तो अभी इस case में council of ministers headed by prime minister ने कोई decision लिया है तो उस decision के बारे में president को बताया जागा यह किसकी duty है prime minister के लेकिन important क्यों है council of ministers के लिए चुकि council of ministers का नाम आया है हाँ पर फिर B में क्या दे रखा है to furnish such informations relating to the administration of the affairs of the union and the proposals for legislation as the president may call for यानि कि अब देखे union के affairs से related जो भी decision होंगे और जो भी legislation के proposals होंगे ऐसा तो है निकि PM अकेले ले लेगा इंदरा गांदी जी की समय पे emergency लगी थी उससे में पर Prime Minister इतनी ताकतवर थी कि कि किसी भी Council of Minister की चलती नहीं थी बड़ा वैसा नहीं है आप भाईया Prime Minister जो भी major decisions लेते हैं उससे पहले Council of Minister से बात करते हैं तो यहाँ पर Council of Ministers बहुत important हो जाते हैं और उसके बाद तीसरा point If the President so requires to submit for the consideration of the Council of Ministers any matter which a decision has been taken by a Minister but which has not been considered by the Council यानि President क्या बोल रहा है कि आपके Council of Minister में से किसी एक Minister ने decision ले लिया है अब इस decision में मुझे कुछ problem नजर आ रही है आप एक काम करो इस decision को पूरे Council of Ministers के सामने discuss करो तो यहां पर Council of Ministers का important role आ गया कि मान लिजे किसी एक individual Minister ने decision लिया है तो उस case में जो भी decision है उसको Council of Ministers के सामने रखा जा सकता है बहस के लिए तो कही न कही Council of Ministers का एक joint effort यहां निकल के आता है और finally बात करते है Article 88 Rights of Ministers as respects the House देखिए हर Minister के पास House में बोलने की ताकत है Proceedings of the House में पार्ट लेने की ताकत है Any joint sitting of the House में पार्ट लेने की ताकत है Any committee जिसका वो member है अब देखिए Joint sitting of the House होगी तो वहां पे लोगसभा, राजसभा सबके member बैठे होंगी तो वहां पे वो Minister खड़ा हो सकता है बोल सकता है उसकी Proceedings में participate कर सकता है Proceedings में participate करने का मतलब है कि भाईया वो question बूच सकता है Question hour के दोरान Zero hour के दोरान ठीक है वो बोलने की permission ले रखता है Right to speak तो बहुत सारी चीज़ें होती Vote डाल सकता है resolutions पे और मान लिजे किसी Community of the Parliament किसी भी member को अगर member बनाया जाता है तो उस case में वो Committee of Parliament की भी जो Proceedings से उसमें भी participate करेगा तो यह चीज़े हैं यहाँ पे लेकिन एक बात याद रखिए जो Minister है वो किसी Community का Head नहीं कर सकता है तो भाई Minister को Right to Speak है House में Proceedings से वो participate कर सकता है किसी भी Joint City of the House की Proceedings में participate कर सकता है वो तो खेर member of Parliament में participate कर सकते हैं और कोई Committee of Parliament जिसमें उसको एक Member बनाया गया उसमें भी वो participate कर सकता है बट वो वोट करने के लिए Entitle नहीं होगा अब बात करते हैं किसकी Nature of Advise by Ministers क्या है भाई ये Nature of Advise by Ministers यहां लिख देता हूँ ये बहुत important है Article 74 में साफ साफ लिख रखा है कि भाईया Council of Ministers with the Prime Minister at the Head Aid करेगा और Advise करेगा President को President जो कुछ भी करेगा वो इस Council of Ministers Headed by Prime Minister के साफ से करेगा इसके बार में strict instructions दिए गए है दो Acts में एक है आपका 42nd Amendment Act 1976 एक है आपका 44th Amendment Act 1978 अभी इसमें instructions क्या दिए गए है ये मैं आपको clear cut बताता हूँ देखें 42nd Amendment Act 1976 ने क्या बोला कि भाईया अगर Council of Ministers ने कोई Advise दी है प्रेजडेंट को तो प्रेजडेंट को वो माननी ही है प्रेजडेंट के पास और कोई चोईस नहीं है 42nd Amendment Act 1976 Emergency की दूरान Congress सरकार ने लागू किया था बाद में आया 44th Amendment Act 1978 44th Amendment Act 1978 ने क्या बोला कि देखिए अगर President Council of Ministers को यह बोलता है कि देखिए यह जो आपने मेरे को Advise दिया है इस Advise को मैं वापस आपके पास भेज रहा हूँ आप एक बाद इस Advise को Reconsider करो तो उस केस में जो Council of Minister है वो इस Advise को Reconsider करेगा लेकिन Reconsider करने के बाद अगर Council of Ministers उसी Advise को वापस भेज देते हैं President के पास तो President को मानना पड़ेगा और यहाँ पे जो भी Advise दी है Minister ने इसको किसी Court में इंक्वाइर नहीं किया जा सकता चोकि वो Ministers का Prelogative है यह उनकी ताका था है यह Confidential Relations जरूरी है चोकि Administration से Related हर बात को देश को बताया नहीं जा सकता और वो सही भी नहीं है चोकि हर बात अगर बताई जाने लगी डेमोक्रेसी में तो काम ठब पपड़ जाएगा किसी ना किसी को किसी भी चीज़ से प्रॉब्लम होती ही है उसके बात 1971 में Supreme Court ने क्या बोला कि मान लीजे लोगसभा डिजॉल्व हो जाती है तो भले ही लोगसभा डिजॉल्व हो जाया Council of Ministers को नहीं हटाया जाएगा क्यों Council of Ministers को नहीं हटाया जाएगा अगर आप Council of Ministers को अटा दोगे कौन चलाएगा राज इसलिए जब तक नहीं लोगसभा चुनके नहीं आती और नहीं Council of Ministers नहीं बनती तब तक पुरानी Council of Ministers काम करती रहेंगी क्यों चुकि आर्टिकल 74 में साफ साफ लिखा है कि President किसके इसाफ से काम करेगा Aid and Advice of the Council of Ministers Headed by Prime Minister के साफ से काम करेगा और भाई Council of Ministers ही नहीं रहेंगी तो President Advice कौन देगा और एक बात है President को जो Advice मिल रही है न वो President को माननी ही माननी है और जहां चाहां भी सम्विधान में लिखा है कि अगर President Satisfy है Satisfaction of President Satisfaction of President तो जहां जहां भी सम्विधान में Satisfaction of President लिख रखा है वो Actually में President का Personal Satisfaction नहीं है वो Council of Ministers की Advice है तो Council of Ministers अगर किसी चीज़ को लेके President को ये बोल रहे हैं कि भाई आप ये करिए तो President वो करेगा और वहाँ पर President का Satisfaction माना जाएगा समझ गए तो भाई सीधी बात है कि Council of Ministers के पास ये ताकत है कि जैसा वो President को करने को बोलेंगे वैसा President करेगा Personal Satisfaction उसकी Personal Satisfaction नहीं है और फाइनली आते हैं भाई आपके Appointment of Ministers पे अब यहाँ पे एक chronology में चल रहे हैं वैसे तो मैं आपको Appointment of Ministers पहले बता चुका हूँ लेकिन फिर से आ गया है तो मैं फिर से बता देता हूँ एक बार फिर से repeat हो जाएगा प्राइम मिनिस्टर को कौन अपोइंट करता है President बाकी सारे मिनिस्टर से कौन अपोइंट करता है President किसके एडवाईस पे प्राइम मिनिस्टर के अडवाईस पे जिन मिनिस्टर का नाम लेंगे प्राइम मिनिस्टर वही अपोइंट करे जाएंगे President के दोरा President अपने इसाब से किसी को भी अपोइंट नहीं कर सकते एक मिनिस्टर लोगसभा से भी हो सकता है अगर वो लोकसवा राजसवा दोनों का Members नहीं तो भी Minister बन सकता है। बशरते Minister बनने के 6 महीने के अंदर अंदर उसको either house of the Parliament का Member बनना है। तो चाहे वो election से बनने चाहे वो nomination से बनने। आपको बताया ना कि अगर वो राजसभा का मेंबर बना है तो चाहे वो नॉमिनेटेड हो चाहे वो अलेक्टेड हो बस वो राजसभा का मेंबर होना चाहिए और एक ऐसा मिनिस्टर जो किसी एक हाउस आफ पारलामेंट में है उसके पास यह ताकत है कि वो दूसरे हाउस आफ Parliament की proceedings में बोल सकता है बट वो वहाँ vote नहीं कर सकता है तो मान लीजें कि भाई राजनात सिंग जी लखनव से MP बनके राजसभा में स्वरी लोग सभा में इस समय पे Defence Minister है वो Council of Minister के member है अभी कल की date में अगर Defence related चीजों पे सवाल पूछा जाएगा राजसभा में तो भाई Defence Minister को जाके वहाँ पे बोलना पड़ेगा प्रोसीडिंग से participate करना पड़ेगा तो राजनात सिंग जी के पास ये ताकत है और बाकि जितने भी CEO हैं Council of Minister से उनके पास ये ताकत है कि वो जिस house के member है उसके अलावाद दूसरे house में जाके बोल सकते हैं उसकी proceedings में participate कर सकते हैं लेकिन दूसरे house में अगर voting होगी तो उसमें वो participate नहीं करेंगे voting एक minister उसी house में participate करेगा जिस house का वो member है तो यहाँ पे हम खतम करते हैं दोस्तों अपने discussion को अगली वीडियो में ओथ and salary of the ministers के बारे में बात करेंगे responsibility of the ministers के बारे में बात करेंगे जहाँ पे collective responsibility of the ministers individual responsibility of the ministers और ministers की कोई legal responsibility यह नहीं है यह बात करेंगे composition of the council of ministers देखेंगे तो आगे की वीडियो में यह आने वाला thank you for watching, have a great day